नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम आपको कम कनेर के फूलों में भगवान शंकर जी के लिए बहुत ही सुंदर माला बनाना बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है कि हमारे पास पर्याप्त मात्रा में कनेर के फूल उपलब्ध नहीं हो पाते हैं और हमें भगवान शिव शंकर के लिए कनेर के फूलों की माला चढ़ाना आवश्यक होता है। तो दोस्तों आज मैं आपको कम कनेर के फूलों में बहुत ही सुंदर माला बनाने की विधि आपको बताऊंगी। तो दोस्तों ये देखिए, यहाँ पर हमारी बाड़ी में कनेर का पेड़ लगा हुआ है और इस पेड़ में से हम तोड़ लेते हैं कनेर के फूल। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने इतने सारे फूल तोड़ लिए हैं, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि हमें थाली भरकर कनेर के फूल चाहिए। तो दोस्तों इतने कम फूलों में भी हम कनेर की बहुत ही सुंदर माला बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर फूल तोड़ लिए हैं और अब इन फूलों को लेकर चलते हैं हम घर पे। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने बड़ी वाली सुई में धागा डाल लिया है, आप देख सकते हैं, और कनेर के फूलों में जो डंठल लगे हुए हैं उनको हटा दिया है। और ये देखिए, फूल हमें इस प्रकार से लेकर इस प्रकार से धागे के अंदर पिरोना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं, ये देखिए इस प्रकार से हमें पिरो देना है और इतना लंबा धागा हमें छोड़ देना है। ये देखिए, कनेर के फूल के बीच में से हमें सुई इस प्रकार से पिरो देनी है। ये देखिए, और जो डंठल लगा हुआ है कनेर के फूल के ऊपर उसको हटा देना है। तो ये देखिए, बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों माला बनाने का। इस तरीके से आप भगवान शंकर के लिए कम फूलों में भी बहुत ही सुंदर माला बना सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, आपको शंकर जी की मूर्ति के हिसाब से जितनी बड़ी माला आपको बनानी है आप बना सकते हैं। दोस्तों अभी हरताल तीज आ रही है और हरतालिका तीज पर आप भगवान शंकर जी के लिए इस प्रकार से कनेर के फूलों की बहुत ही सुंदर माला बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप जिस मंदिर में भी पूजन के लिए जाएं उस मंदिर में आप मूर्ति के हिसाब से कनेर के फूलों की माला बना सकते हैं। अगर आपके पास पर्याप्त मात्रा में कनेर के फूल उपलब्ध ना हो तो आप इस तरीके से कनेर के फूलों की बहुत ही सुंदर माला बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कम फूलों में हम भगवान शंकर जी के लिए बहुत ही प्यारी माला तैयार कर रहे हैं। और दोस्तों अगर आपको कनेर के फूलों की पंखुड़ी की गुलाब के फूल लगाकर माला बनानी है या फिर शिवलिंग के लिए कनेर के फूलों की माला बनानी है तो आप हमारे पिछले वीडियोस में देख सकते हैं। बहुत आसान तरीके से हमने कनेर के फूलों की पंखुड़ियों की गुलाब के फूल लगाकर माला बनाना और कनेर के फूलों की आड़ी में यानी जो डंडी होती है उस साइड से माला बनाकर बताया है। तो दोस्तों बहुत ही सुंदर मालाएं हैं, अगर आप देखना चाहें तो आप हमारे पिछले वीडियोस में देख सकते हैं। सर्च कीजिएगा Hema Hindi Vlogs और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर अब हम आड़ा फूल लगा देते हैं कनेर का। ये देखिए, आप देख सकते हैं।
आप दस फूलों की, आठ फूलों की या फिर मूर्ति के हिसाब से आप बड़ी छोटी माला बनाकर तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए, अब हम सुई को यहाँ से पिरोएंगे। पहले हमने सुई को इस साइड से पिरोया था, अब हम डंडे की ओर से सुई को पिरो रहे हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए, डंडे की ओर से फूल जब हम पिरोएंगे तो फूलों का जो मुख है वो इस साइड हो जाएगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं। ये देखिए, यानी दोनों ओर की जो माला की लड़ी है उनमें फूलों का मुख एक ही ओर होगा। तो ये देखिए, इस साइड से हमें अब कनेर के फूल पिरोना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका है कनेर के फूलों की माला बनाने का। यानी कम फूलों में आप भगवान शिव शंकर के लिए बहुत ही सुंदर माला बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी प्रकार से हम थाली में रखे हुए ये पाँच छः फूल और लगा देंगे और बहुत ही सुंदर माला बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं, कम कनेर के फूलों में भगवान शंकर जी के लिए बहुत ही सुंदर और प्यारी माला बनकर तैयार है। ये देखिए, बहुत ही आसान विधि है इस माला को बनाने की। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, अपना प्यार इसी प्रकार से बनाए रखना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय भोलेनाथ।